Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। बालवाड़ी में अपने दाखिले के पहले दिन चार दोस्त आम का पौधा लगाते हैं। जैसे ही वे चौथी कक्षा पास करते हैं, उनके पेड़ों पर सैकड़ों आम लद जाते हैं। वे उन आमों का क्या करते हैं? वे उन्हें गिनते हैं और अंकगणित का उपयोग कर उनका बंटवारा करते हैं। कैसे? चलिए देखते हैं। कहानी है आम का बंटवारा। Original story many mangoes to share by Pratham Books. कहानी लिखी है Ramya Pai. चित्रांकन Meghna Menon, हिंदी में अनुवाद RUKHSAAR ALAM. कहानी का वाचन Asawari Doshi. बालवाड़ी में अपने दाखिले के पहले ही दिन अफजल, भाग्य, वाणी और जॉर्ज ने अपने अपने घरों के पीछे के बगीचे में आम का छोटा सा पौधा लगाया था। उन चारों ने अभी चौथी कक्षा पास की है और अब आम के पेड़ों ने उनको गर्मियों का सबसे अच्छा उपहार दिया है। बहुत सारे स्वादिष्ट और गुदेदार फल। उन्होंने अपने अपने पेड़ों के फलों को गिना। सभी पेड़ों पर समान संख्या में फल लगे थे। 150 आम। अफजल ने जोड़ना शुरू किया। 150 अधिक 150। तभी भाग्य ने कहा, अरे पागल, गुणा करो ना, उससे जल्दी हिसाब लगता है। अरे हाँ हाँ, अफजल बोला। 150 चौके 600, जॉर्ज ने कहा। अरे हाँ, 150 गुना चार यानी कि 600। वाणी बोली, हमारे पेड़ों पर पहली बार फल लगे हैं, क्यों ना हम इसे अपने गांव के सभी बच्चों में बांटे? बहुत अच्छा विचार है, सभी ने अपनी सहमति दी। अफजल ने कहा, आम 600 है और बच्चे 150, हम सभी बच्चों को स्कूल में बुला लेंगे, फिर सबको एक एक आम देंगे। ऐसा हम तब तक करेंगे जब तक कि आम खत्म नहीं हो जाते। वाणी तुरंत बोली, इस तरह तो बहुत समय लग जाएगा, इससे अच्छा है कि हम भाग करें। 600 में 150 का भाग दिया तो हर एक बच्चे के हिस्से में चार आम आएंगे, यानी कि 600 भाग 150 यानी कि चार। गुणा और भाग यानी कि मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन सबसे अच्छे साथी है। जहां गुणाकार होता है वहां भागाकार भी जरूर होता है।
तो कैसी लगी ये आम के बंटवारे की कहानी? आपने भी आम खाए ना गर्मियों की छुट्टियों में? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, शुक्रिया।